नमस्कार दोस्तों, मैं मानस गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel The Versatile Mentor पे। कैसे हैं आप सभी? ये वीडियो स्पेसिफिकली SSC CGL के 2025 के जितने भी छोटे मोटे एस्पिरेंट्स हैं हमारे, जो इधर उधर भटक रहे हैं, फालतू के लोगों के ज्ञान में पिल रहे हैं, कोई किसी के सेशन को सुनने के लिए एक सौ एक रुपये का ध्यान कर रहा है, कोई किसी के फ्री मेंटोरशिप के लिए जा रहा है, कोई किसी के पेड मेंटोरशिप के लिए फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ खर्च कर रहा है और समझ में कुछ नहीं आ रहा है, उन लोगों के लिए एक वीडियो बना रहा हूँ। इंग्लिश की स्ट्रेटेजी बस इतना कर लोगे ना इंग्लिश में, इसके अलावा कुछ करने की जरूरत नहीं है, फालतू का दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। इतना सा काम बस इंग्लिश में कर लेना दोस्तों, फोड़ दोगे आप। मैं बता रहा हूं आपको ये चीज क्या क्या करना है इंग्लिश में, ध्यान से सुन लेना, अच्छे से बता रहा हूं एक एक चीज। इसके अलावा कुछ और करने की जरूरत नहीं है, मैं आपको बता रहा हूं। प्री मेन सारी एग्जाम अच्छे से, जितनी भी एसएससी स्पेसिफिक एग्जाम है ना, CGL, CPO, CHSL, group D, NTPC, सारी एग्जाम, एनटीपीसी में तो इंग्लिश आता नहीं है, सारी एग्जाम जो हम बता रहे हैं उन सारी एग्जाम्स में इंग्लिश का रामबाण इलाज यही है। सबसे पहले आपको किताब के बारे में बता देता हूं। अगर आप बिगनर हो तो आपको ये किताब देखना बहुत जरूरी है, जो आपको दिख रही होगी स्क्रीन के ऊपर। किरण की ये किताब है प्रीवियस ईयर की, स्पेसिफिकली फॉर SSC exams. ये किताब आपको कम से कम दो से तीन बार लगानी है। इस किताब में अलग-अलग टाइप वाइज क्वेश्चन है, एरर के अलग क्वेश्चन है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट के अलग क्वेश्चन है, पीछे सोल्यूशन दिए हुए हैं जिनको देख के आप समझ सकते हो। कोई इंपॉर्टेंट एसएससी के रूल्स हैं वो आखिरी में दिए हुए हैं कि एसएससी की कोई स्पेसिफिक अगर मान लो यही वाला रूल बार-बार पूछ रहा है, है ना, जैसे वन ऑफ the के बाद क्या आता है, ये एसएससी बहुत पूछता है, इस प्रकार के। तो आपको ये बुक अगर लेना है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके अलावा भी कोई बुक है तो वो बेस्ट है, लेकिन ये बुक सबसे बेस्ट है बिगिनर के लिए। आइए अब आगे बात करते हैं कि किस तरीके से पढ़ाई करनी चाहिए। सबसे पहले आपको इंग्लिश में सबसे इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं, GRAMMAR सबसे आखिरी होती है। सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज होती है उसका नाम होता है अंडरस्टैंडिंग। कभी जिंदगी में आईफोन ईयरफोन लगा के अगर गाने सुने होंगे ना तो आपको गाने का फील आया होगा म्यूजिक का। कभी अकेले रात में बैठ के सुनोगे, कभी किसी की याद में आंसू बहे होंगे वो गाना सुन के। वो गाना जो है वो एक फील जो पैदा करता है उसी को आपको रिलेट करना है इंग्लिश के अंडरस्टैंडिंग से। आपको रीडिंग करनी है। अगर आप एकदम इंग्लिश में बेकार है तो चौथी क्लास की इंग्लिश की किताब उठाओ, उसको रीड करो, उसमें छोटी-छोटी अच्छी-अच्छी कहानियां होती हैं, उनको पढ़ो, उनको समझने की कोशिश करो। अगर आप थोड़ा रीडिंग में एडवांस हैं तो अपने को जो पसंद है वो पढ़ना है, न्यूज़पेपर नहीं पढ़ना। अगर आपको न्यूज़पेपर पसंद है तो ही पढ़ना, ज़बरदस्ती न्यूज़पेपर नहीं पढ़ना है सिर्फ ये दिखाने के लिए कि मैं कॉम्पिटेटिव की तैयारी कर रहा हूँ। न्यूज़पेपर पढ़ना अपने आप में एक बहुत डिफिकल्ट टास्क है। टास्क बहुत काम का है लेकिन डिफिकल्ट है। इसलिए मैं आप लोगों को एक बात बहुत अच्छे से समझा रहा हूँ कि अगर आपको रीडिंग में दिक्कत है तो आप क्या करो, जो आपको इंटरेस्टिंग लगता है वो पढ़ो। जैसे मुझे विराट कोहली के बारे में पढ़ना है, मैं क्रिकेट का फैन हूँ, तो मैं विराट कोहली के बारे में कुछ भी विकीपीडिया पे, इंटरनेट पे पढ़ूंगा। आप किसी और चीज़ के फैन हो, आपको किसी भी चीज़ के बारे में जानना है, आप एडल्ट हो तो आपको कुछ भी अपने बारे में कुछ जानना है, कुछ भी मतलब जो चीज़ आप जानना चाहते हो, जिस चीज़ के बारे में आप जानना चाहते हो, जैसे डोनाल्ड ट्रंप जी अभी हाल ही में यूएसए में इलेक्शन हुआ है, आपको पता ही है सारी कहानी, उसके बारे में पढ़ लो, वहां पे इलेक्शन कैसे होते हैं। अगर आप इंटरेस्टिंग है, वर्ल्ड में इंटरेस्ट है आपको, वर्ल्ड पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट है, तो आप समझ गए होंगे रीडिंग किस तरीके से करना है। डेली अपने दिमाग में ये चीज़ बिठा लो, कम से कम पंद्रह से बीस मिनट की रीडिंग करनी है, ठीक है।
पहले के पंद्रह दिन ज़िंदगी में बहुत दिक्कत आती है, लेकिन उसके बाद आप इस चीज़ में मक्खन हो जाओगे, ठीक है। दूसरा जो पिलर होता है दोस्तों वो होता है वोकेबलरी का। फिल इन द ब्लैंक्स आपकी वोकेबलरी से हो जाती है दोस्तों। आपका एरर भी बहुत सारी बार वोकेबलरी से हो जाता है और वोकेबलरी में anto, syno, idiom, one word spelling ये तो फिक्स है। हर पेपर में कम से कम 10 से 15 नंबर के ये आते हैं मिनिमम, बता रहा हूँ मैं आपको ये, ठीक है। याद रख लेना मेरी बात। इसको करने के लिए मैंने आपको जो बुक बताई है उसमें आठ आठ सौ ये चारों चीज़ें हैं, तो आपको करना है। करने का तरीका क्या होगा, आज अगर मैं दो एंटो, दो सिनो, दो ईडियम, दो वन वर्ड याद कर रहा हूँ, तो जब मैं कल अगले दो याद करूंगा तो पहले मैं इन दो को पढ़ूंगा, फिर मैं जब तीसरे दिन अगले दो याद करूंगा तो पहले इन चार को पढ़ूंगा। मतलब आप समझ रहे हो कि जब पच्चीसवें दिन मैं जो कर रहा हूंगा ना उसकी मैं पहले पूरी रिवाइज करूंगा पीछे से। ऐसे क्या होगा, वो किताब जो है ना आपकी वो मल्टीपल टाइम रिवीजन हो रही है। और याद रख लेना एसएससी का रामबाण जो होता है वो रिवीजन होता है दोस्तों। Revision is the key to success to crack SSC, ठीक है। वोकैब में सिर्फ वो एक किताब जो मैंने आपको बताई है वो करनी है। इसके अलावा जब आप इससे बोर हो जाओगे तो साथ में क्विजेज लगानी है, टेक्स्ट बुक की, ग्रेडअप की, जो भी आपके पास प्लेटफॉर्म है उसकी, उसमें कोई नई वोकैब मिलती है वो आपको लिखनी है। आप अभी भी एसएससी के पेपर उठा के देख लो, एट्टी परसेंट वोकैब वही पुरानी आती है, बीस परसेंट वोकैब जो है वो आपको रीडिंग में कभी कभी मिल जाएगी, हम जो quiz देंगे उसमें मिल जाएगी। रीडिंग की जो वोकैब होती है ना वो आप खुद जानने की कोशिश करोगे। जैसे मैं विराट कोहली में इंटरेस्टिंग हूँ और उसके बारे में कोई एक सेंटेंस पढ़ा मैंने, उसमें कोई एक वोरेशियस करके वर्ड आ गया मान लो, तो वो वोरेशियस मुझे जानना है क्योंकि ये मेरा आइडल है, ये मेरे को इसमें इंटरेस्ट है, तो मैं उस लाइन का मतलब जानना चाहूंगा, ठीक है। इसके बाद आता है दो टॉपिक, एक्टिव पैसिव वॉइस और नरेशन। ये बहुत फर्जी टॉपिक है, इनको आप तीन दिन में खत्म कर सकते हो। डियर सर की वीडियो है, मैंने अपने टेलीग्राम पर डाली हुई है, उससे ये एक्टिव पैसिव डायरेक्ट इनडायरेक्ट खत्म हो जाएगा। इसकी प्रैक्टिस किरण की किताब से पूरे पाँच पाँच सौ सवाल निपटा दो, आपको जिंदगी में कभी जरूरत नहीं करेगी। और ये दो टॉपिक में हर बच्चे के फुल मार्क्स आते हैं, तो आपको लेके आना है फुल, ठीक है। नेक्स्ट हमारा आता है GRAMMAR। GRAMMAR के लिए अमन वशिष्ठ सर का बेसिक English GRAMMAR का फ्री पूरा यूट्यूब पे कोर्स पड़ा है, वो करना है। इसके साथ में आपको करनी है नीतू सिंह मैम की किताब। पहले दो चीजें होंगी, अमन वशिष्ठ सर ने अगर नाउन पढ़ा है तो नीतू सिंह मैम की बुक से नाउन पढ़ेंगे और नाउन के क्वेश्चन लगाएंगे। प्रोनाउन पढ़ा दिया उन्होंने तो प्रोनाउन पढ़ेंगे। इस प्रकार से दो पैरेलल हो गया। जब ये प्रोसेस दो बार खत्म हो जाएगी, दो बार का मतलब एक बार वीडियो देख ली साथ में किताब कर ली, एक बार वीडियो देख ली साथ में नीतू सिंह मैम की किताब कर ली, तब हम आएंगे किरण पे। फिर हम किरण को करेंगे error, sentence improvement, fill up और आपके जो भी दो तीन टॉपिक और GRAMMAR से रिलेटेड होते हैं। समझ में आ गई बात। इसके बाद आता है सबसे इंपॉर्टेंट कहानी, क्लोज टेस्ट और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और पीक्यूआरएस। इन तीन टॉपिक को आप मान लो छियालीस सौ ग्रेड पे होम स्टेट दिलाने के लिए तीन टॉपिक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इन तीनों के ऊपर एक अलग से वीडियो बता दूंगा। थैंक यू सो मच इतना प्यार देने के लिए। अपना ध्यान रखेंगे, पढ़ाई करेंगे। किसी भी हालत में चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाना, लिंक डिस्क्रिप्शन में डली है, और आपको जल्द से जल्द मिलूंगा। Thank you, bye.